तो दोस्तों welcome to my channel में आप लोग का स्वागत है और pujavlog में। और आज हम जा रहे हैं आलू का सब्ज़ी बनाने। तो आलू उसीनने के लिए यहाँ हम कुकर में चढ़ा दिए हैं आलू धोकर, नया आलू है। और आ गए हैं यहाँ लहसुन और अदरक को साफ़ करने के लिए। तो लहसुन और अदरक को हम साफ़ कर लेंगे, जैसे इसका छिलका उतार लेंगे और अदरक को छील लेंगे। और ये दो ठो प्याज हम निकाले हैं कट करने के लिए, तो दो प्याज डालेंगे अपने aalu dam में। तो इसे हम अच्छे से मेही मेही काट लेंगे। और इधर अदरक लहसुन छील कर और मसाला पीस लेंगे हम। और मसाले में जीरा, मिर्ची, धनिया और ये सब मसाले डालेंगे और प्याज कट कर लेंगे। तो कट करने के बाद हम आ गए हैं यहाँ मसाला पीसने के लिए। तो मसाला हम पीस रहे हैं। और ये मेरा मिक्सर का जो ढक्कन है ये थोड़ा ढीला है, तो इसे नहीं दबाने से ही ऊपर से सब मसाला फेंकने लगता है जब ब्लेंडर चलने लगता है तो। तो इसे दाबना पड़ता है हमको, तब जाकर मसाला हम पीस पाते हैं। तो यहाँ मसाला पिसा गया है मेरा, तो इसे हम अजवार लेंगे एक बाटी में। और अजवारने के बाद ये बाटी जो मिक्सर वाला है इसे हम धो लेंगे। तो लगे हाथ हम धो लेते हैं और धोकर रख देते हैं, हम सूखने के लिए नहीं छोड़ देते हैं। तो आलू मेरा हो चुका था, एक सीटी मार दिया था तो, तो हम बंद कर दिए थे। तो आलू हम बैठकर यहाँ छील रहे हैं और छील कर इसे हाथ से हल्का सा दबाना पड़ता है। आलू को काटेंगे नहीं, इसे हल्का सा दबा देंगे तो ये अपने आप जब इसे हम सब्ज़ी बनाएंगे तो ये सब टूट जाएगा। तो अभी हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई चढ़ाने के बाद इसमें तेल डाल लेंगे। तेल डालने के बाद इस तेल को हम गर्म होने देंगे और गर्म हो जाएगा तब इसमें हम जीरा और मिर्च प्याज डालेंगे। तो प्याज जब लाल हो जाएगा तब इसमें हम मसाला डालेंगे। तो यहाँ हम प्याज डाल दिए हैं और प्याज देखिए इसे अच्छी तरह से हमको लाल करना है और खूब चलाना है इसे। तो जब ये प्याज खूब लाल हो जाएगा तो इसमें हम मसाला डाल देंगे। तो मसाला हम डाल चुके हैं और मसाला डालने के बाद इसमें हल्दी और नमक भी हम डाल देंगे। इसमें हम सारे मसाले पीसे हुए हैं, गरम मसाला भी हम पीस दिए हैं क्योंकि ऊपर से गरम मसाला हम नहीं डालेंगे। तो आज हम दही देकर और ये सब्ज़ी आलू का बनाएंगे, तो वही हम शेयर कर रहे हैं। और जब मसाला मेरा भुजा जाएगा तब इसमें हम दही डालेंगे। तो मसाला मेरा लाल हो चुका था तो इसमें दही डाल देंगे और दही डालकर इसे खूब चलाना है ताकि दही का जो कोई भी गुठली गुठली दिखाई ना दे और अच्छे से मिल जाए दही। तो हम इसे खूब चलाएँगे और चलाकर तब इसमें आलू डालेंगे हम। और थोड़ा दही कम हो गया था तो थोड़ा सा और दही डाल देंगे। अपना स्वाद के अनुसार डालिए, खट्टा जो खाना है तो खट्टा डालिए और खट, ज़्यादा डालिए और जिसको कम खट्टा खाना रहता है तो थोड़ा सा ही दही डालिएगा तो कलर आ जाता है। तो देखिए मेरा मसाला का कलर कितना सुंदर खिल कर आया है। तो इसमें हम अब आलू डाल देंगे। तो आलू हम डाल चुके हैं और आलू को हम थोड़ा सा दो मिनट चलाने के बाद इसमें हम पानी डालकर और इसे हम उबाल दें, उबालने के लिए पाँच मिनट छोड़ देंगे। तो पानी डालने के बाद इतना सुंदर कलर आया था और ऊपर से हम हल्का थोड़ा सा चीनी डालेंगे क्योंकि ये कलर इसका चेंज हो जाए। तो हम चीनी भी डाल चुके हैं और इसे अब हम ढक देंगे और ढकने के पाँच मिनट बाद इसे हम बंद कर देंगे कि सब्ज़ी मेरा सीज चुका है। तो इधर सब्ज़ी मेरा हो गया है तो इसे हम ढक दिए हैं और ढकने के बाद हम आ गए हैं यहाँ चावल निकालने के लिए। तो चावल एक साइड हम चावल चढ़ा देंगे और ये सब्ज़ी ऐसा है ना कि इसमें आप पूरी के साथ भी खा सकते हैं इसे, या चावल के साथ या रोटी के साथ, आप कुछ भी के साथ खा सकते हैं। जब ये पूरा सूख जाता है तो गाढ़ा हो जाता है और ठंड के मौसम में कोई भी सब्ज़ी हो या मछली हो या मटन हो, बनाकर छोड़ दीजिए तो पूरा गाढ़ा हो जाता है ठंडा होने के बाद। तो बाहर हम आ गए थे चावल धोने के लिए और चावल धोने के बाद इसे हम इसे हम अंदाज से पानी हंडी में रख देंगे और रखने के बाद हम चावल चढ़ा देंगे और चावल चढ़ाने के बाद हम जाएँगे छत पे, क्योंकि छत पे मेरा कपड़ा अभी हम उलट पुलट नहीं किए हैं और नहीं उल्टेंगे तो सूखेगा भी नहीं और दो दिन से बारिश हो रहा था तो कपड़ा नहीं सूख रहा था। तो सारे कपड़े को उलट देंगे और आज थोड़ा धूप उगा हुआ है तो आज हम कपड़ा अच्छा से सुखा लेंगे दोस्तों। और वीडियो देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा आप लोग और शेयर भी कीजिएगा। बाय बाय दोस्तों।